देखिए साइज रिडक्शन जो है pharmaceutics जो है अभी हमने हमने स्टार्ट कर रखा है ना, तो इसमें जो है आ, जो साइज रिडक्शन और साइज सेपरेशन जो है इसको हम आज भी इस वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, आ, तो देखिए साइज रिडक्शन जो होता है कि ड्रग का साइज रिड्यूस करते हैं इसमें, है ना। तो साइज रिडक्शन जो है इसे इसके लिए एक और टर्म यूज़ की जाती है, वो क्या है, आ, इसे कॉमिन्यूशन भी कहते हैं। तो ये एक एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि size reduction is also known as, तो साइज रिडक्शन को और क्या कहते हैं, कॉमिन्यूशन कहते हैं, डीमाइन्यूशन भी कहते हैं, पल्वेराइजेशन भी टर्म यूज़ की जाती है साइज रिडक्शन के लिए। ओके, तो कॉमिन्यूशन, डीमाइन्यूशन और पल्वेराइजेशन, है ना, साइज रिडक्शन को ही बोला जाता है। ओके, कौन कौन से फैक्टर हैं जो साइज रिडक्शन को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। हार्डनेस जो है, है ना, ड्रग कितनी हार्ड है, तो हार्डनेस है ये फैक्टर अफेक्ट करेगा साइज रिडक्शन को, है ना। टफनेस है, स्टिकीनेस है, आ, कुछ अगर स्टिकी ड्रग है, है ना, तो ये भी अफेक्ट करेगा। मटेरियल का स्ट्रक्चर क्या है, मॉइस्चर कंटेंट कितना है ड्रग में, सॉफ्टनिंग टेम्परेचर होता है, प्यूरिटी कितनी रिक्वायर्ड है, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट होते हैं और ratio of feed size to product size, bulk density, ये सारे के सारे फैक्टर्स जो है साइज रिडक्शन को अफेक्ट करते हैं। तो आपसे ना पूछ लेंगे ऑप्शन देखिए कौन कौन से फैक्टर है जो साइज रिडक्शन को अफेक्ट करेंगे। जैसे तीन तो इनमें से दे दिया, एक कुछ अलग ऑप्शन दे दिया, है ना, तो इस टाइप से ये इस पर भी क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट मैकेनिज्म कौन कौन से साइज रिडक्शन के, okay, mechanism of size reduction, एक तो कटिंग होता है, है ना, और आपका कंप्रेशन होता है, इम्पैक्ट होता है, एट्रिशन होता है और कंबाइंड मतलब impact and attrition both. Okay, तो ये आपके मैकेनिज्म है साइज रिडक्शन के, तो इसके ऊपर भी बनता है भाई इसमें से कौन सा जो है साइज रिडक्शन का मैकेनिज्म है, तो इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। ओके, तो देखिए आपके जो डिफरेंट डिफरेंट मिल्स हैं, सबसे मेन क्वेश्चन देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, कि भाई ये प्रिंसिपल बहुत बार आ गई, भाई कटर मिल का क्या प्रिंसिपल है, रोलर मिल का क्या प्रिंसिपल है, हैमर मिल का क्या प्रिंसिपल है, डिसइंटीग्रेटर का क्या है, हमारी ball mill, fluid energy mill, edge runner mill. तो ये मिल है हमारी सात मिल है और इनके प्रिंसिपल एग्जाम में मतलब कि भर भर के क्वेश्चन आए हैं, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन बना है और बहुत बार रिपीट हुआ है। जैसे कि हैमर मिल है, है ना, हैमर मिल का तीन चार एग्जाम में पूछा है हैमर मिल का, है ना, डिसइंटिग और बॉल मिल और फ्लूइड एनर्जी मिल है जो आपकी, मतलब इनके प्रिंसिपल तो बहुत बार आए हैं एग्जाम में, तो मतलब ये तो आपको पता होना ही चाहिए, है ना। तो देखिए cutter mill, roller mill, hammer mill, disintegrator, ball mill, fluid energy mill, edge runner mill, है ना। तो देखिए आपके सबसे पहले कौन सी है, आ, कटर मिल, तो इसका प्रिंसिपल क्या है, कटिंग। कटर मिल का प्रिंसिपल क्या है, कटिंग है, है ना। तो इसमें जो प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होता है कटर मिल में वो twenty to eighty mesh product size obtain होता है। Okay, twenty to eighty mesh. Okay, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको याद होना चाहिए कटर मिल में। और देखिए डिसइंटीग्रेटर में भी ट्वेंटी टू एटी मैश है और एक हमारा है एज रनर मिल। तो कटर मिल, डिसइंटीग्रेटर मिल और एज रनर मिल, इन तीनों का जो है product size twenty to eighty mesh है, तीनों का याद रखोगे। एक तो कटर मिल का याद रखोगे, दूसरा क्या बताया मैंने आपको, सी के बाद डी मतलब डिसइंटीग्रेटर का बताया, उसके बाद जो है ई मतलब एज ए रनर मिल, उसका भी ट्वेंटी टू एटी मैश जो है प्रोडक्ट साइज याद रखना है। अब कटर मिल को यूज़ किसके लिए करते हैं, देखिए फाइब्रस जो ड्रग्स होती हैं, फाइब्रस है, क्रूड ड्रग्स हैं, एनिमल एंड वेजिटेबल ड्रग है ना, फाइब्रस और क्रूड ड्रग्स जो होती है ना, उनके लिए कटर मिल यूज़ की जाती है, फाइब्रस और क्रूड ड्रग के लिए। और cutter mill is not used for, किसके लिए यूज़ नहीं करेंगे कटर मिल को, तो हम फ्राइबल मटीरियल्स जो होते हैं ना उनके लिए cutter mill is not used for friable materials. Okay, हाँ, तो फ्राइबल मटेरियल्स के लिए हमारी कटर मिल यूज़ नहीं की जाएगी। और फ्राइबल मटेरियल्स के लिए जो है अभी आगे देखेंगे कौन सी मिल यूज़ करनी है। बाकी कटर मिल तो फ्राइबल के लिए यूज़ नहीं करनी, फाइब्रस के लिए यूज़ कर सकते हो, फाइब्रस क्रूड ड्रग्स के लिए, है ना। कटर मिल के बारे में पढ़ लिया। अभी रोलर मिल, रोम, रोलर मिल में कंप्रेशन होता है, प्रिंसिपल क्या है, कंप्रेशन है। तो इसमें product size twenty to two hundred mesh product size obtain होता है, ट्वेंटी टू टू हंड्रेड, है ना। तो आपकी किस में है, ये रोलर मिल में है। और एक बॉल मिल और पढ़ेंगे अभी आगे, बॉल मिल का भी प्रोडक्ट साइज यही है, twenty two two hundred mesh. Okay, cut जो आपकी है रोलर मिल है ना और बॉल मिल, दोनों का जो प्रोडक्ट साइज क्या है, twenty two two hundred mesh, roller mill का और बॉल मिल का याद रखना है। ओके, रोलर मिल और बॉल मिल का सेम है। तो रोलर मिल यूज़ किसके लिए करेंगे, सॉफ्ट मटेरियल्स के लिए। Roller mill is used for soft material and roller mill is not used for abrasive materials. जो अब्रेसिव मटेरियल्स होते हैं उनके लिए रोलर मिल यूज़ नहीं करते। किसके लिए, अब्रेसिव मटेरियल्स के लिए roller mill is not used for abrasive materials, याद रहेगा। ओके, अब हैमर मिल पे आ जाओ। हैमर मिल का प्रिंसिपल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, डिसइंटिग जो है इम्पैक्ट होता है, डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट होता है, हैमर मिल का प्रिंसिपल भी इम्पैक्ट है। डिसइंटीग्रेटर का और हैमर मिल का प्रिंसिपल सेम है, इम्पैक्ट है, याद रखना है। हैमर मिल का प्रोडक्ट साइज कितना है, four two three twenty five mesh होता है हैमर मिल का जो है प्रोडक्ट साइज। और hammer mill is used for मतलब कि ऑलमोस्ट ऑल ड्रग है, सभी ड्रग्स के लिए, लगभग सारी ड्रग्स के लिए हैमर मिल को यूज़ किया जा सकता है। And hammer mill is not used for abrasive material, जैसे कि आपकी रोलर मिल अब्रेसिव मटेरियल के लिए यूज़ नहीं होती, ऐसे ही हमारी हैमर मिल भी अब्रेसिव मटेरियल के लिए यूज़ नहीं होगी।
क्लियर है। अब डिसइंटीग्रेटर, तो डिसइंटीग्रेटर का प्रिंसिपल तो वही है जो आपकी किसका है, हैमर मिल का है, ट्वेंटी, अ, जो है इम्पैक्ट होता है। और डिसइंटीग्रेटर में प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होगा, मैंने आपको बताया था कटर मिल का सी से कटर मिल का बताया था, डी से डिसइंटीग्रेटर का प्रोडक्ट साइज और ई से एज रनर मिल का, तीनों का सेम था, ट्वेंटी टू एट्टी मैश का प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होता है कटर मिल में, डिसइंटीग्रेटर में, एज रनर मिल में, है ना। अब डिसइंटीग्रेटर को किसके लिए यूज़ करेंगे, जैसे कि आपकी हैमर मिल को ऑलमोस्ट ऑल ड्रग के लिए यूज़ करा, ऐसे ही आपके डिसइंटीग्रेटर है इसको almost all drug including very hard drug, बहुत ही हार्ड ड्रग जो है ना उनके लिए भी हमारा डिसइंटीग्रेटर यूज़ हो जाएगा, है ना। और डिसइंटीग्रेटर को नहीं यूज़ करेंगे किसके लिए, जो सॉफ्ट और स्टिकी मटीरियल्स होते हैं ना, सॉफ्ट मटीरियल्स हैं, स्टिकी मटीरियल्स हैं, उनके लिए आप जो है डिसइंटीग्रेटर को यूज़ नहीं करोगे। ओके, तो ये डिसइंटीग्रेटर के बारे में हो गया। अभी आ जाओ बॉल मिल पे, है ना। तो बॉल मिल का प्रिंसिपल तो होता है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, पता नहीं कितने ही एग्जाम में प्रिंसिपल पूछ लिया बॉल मिल का और फ्लूइड एनर्जी मिल का, दोनों का प्रिंसिपल है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया, बहुत बार, है ना। बॉल मिल का जो प्रोडक्ट साइज मैंने आपको बताया था, रोलर मिल जो है, रोलर मिल का प्रोडक्ट साइज और बॉल मिल का प्रोडक्ट साइज सेम है, ट्वेंटी टू टू हंड्रेड मैश होता है रोलर मिल का और बॉल मिल का। तो आप इसको आर आर बी से भी याद करने के लिए, है ना, सो, कर सकते हैं कि रोलर मिल और बॉल मिल का सेम है, ट्वेंटी टू हंड्रेड मैश। और जो बॉल मिल है इसे ब्रिटल ड्रग के लिए यूज़ करेंगे, बी से बॉल मिल, बी से ब्रिटल ड्रग याद कर सकते हो। And ball mill is not used for soft जो सॉफ्ट मटेरियल्स होते हैं ना, सॉफ्ट मटेरियल्स के लिए जो है बॉल मिल यूज़ नहीं करोगे। सॉफ्ट मटेरियल के लिए आपने कौन सी मिल यूज़ करी थी, मैंने अभी आपको दिखाई थी। सॉफ्ट मटेरियल के लिए हमने रोलर मिल यूज़ करी थी। कौन सी रोलर मिल जो है सॉफ्ट मटेरियल के लिए यूज़ करते हैं। ओके, और कौन सी मिल यूज़ नहीं करते, तो बॉल मिल यूज़ नहीं करते, है ना। अभी फ्लूइड एनर्जी मिल का प्रिंसिपल तो पता ही है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन। तो इसका प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में है, तो ये क्वेश्चन बना है, प्रोडक्ट साइज इसका पूछा है क्योंकि डिफरेंट सा है, सबसे हटके है, अलग है। One two thirty micron size के प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होता है, है ना। Fluid energy mill is used for moderately hard and friable. Friable drugs के लिए हमने देखिए ऊपर देखा था cutter mill, cutter mill is not used for friable drug. अब यहाँ पर आपको जो फ्लूइड एनर्जी मिला है इसको फ्राइबल ड्रग के लिए यूज कर सकते हैं, है ना। तो फ्राइबल, एफ से फ्राइबल, एफ से फ्लूइड एनर्जी मिल। ओके, तो moderately hard and friable materials के लिए जो हमारी जो है फ्लूइड एनर्जी मिल यूज हो जाएगी। और किसके लिए यूज नहीं करेंगे, सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स के लिए। ओके, तो सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स के लिए यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट हमारी है एज रनर मिल। ओके, एज रनर मिल जो है इसका प्रिंसिपल है क्रशिंग एंड शियरिंग होता है। क्या होता है? क्रशिंग एंड शियरिंग। और इसमें जो प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन हो रहा था हमने सी डी ई देखा था, cutter mill, disintegrator and edge runner mill में twenty to eighty mesh product size obtain होता है। एज रनर मिल को ऑलमोस्ट ऑल ड्रग सभी के लिए यूज़ करोगे, जैसे कि आपने हैमर मिल को, डिसइंटीग्रेटर को सभी ड्रग्स के लिए यूज़ करा, ऐसे ही एज रनर मिल सभी ड्रग के लिए यूज़ करोगे। और किसके लिए यूज़ नहीं करोगे? स्टिकी, जो आपके स्टिकी मटीरियल्स होते हैं ना, स्टिकी मटीरियल्स, उसके लिए जो है हमारी एज रनर मिल यूज़ नहीं होगी। ओके, तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, बता रही हूँ मैं आपको। ओके, क्वेश्चन बनता है इस टेबल से, डायरेक्ट क्वेश्चन उठ के आता है। ओके, बाकी के जो रिमेनिंग पॉइंट्स हैं हम MCQs के थ्रू कवर कर लेंगे। ओके, देखिए size reduction is otherwise called as, तो मैंने अभी आपको बताया कि एग्जाम में पूछा हुआ है कि साइज रिडक्शन को और क्या कहेंगे, है ना। तो इसे क्या कहेंगे? कटिंग कहेंगे। तो कटिंग तो जो है डिफरेंट डिफरेंट जो मैकेनिज्म थे उसमें आ रहा था हमारा, है ना। कॉम्यून्यूशन कहेंगे, कॉम्यून्यूशन कहेंगे या कंप्रेशन। तो कंप्रेशन भी आपका इसमें मैकेनिज्म में आ रहा था। कॉमिन्यूशन कहते हैं, क्या कहते हैं? कॉमिन्यूशन, पल्वेराइजेशन, डीमाइन्यूशन, ये टर्म यूज करी थी हमने साइज रिडक्शन के लिए, याद है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। ओके, नेक्स्ट है what are the advantage of size reduction. जब ड्रग का साइज रिडक्शन करते हैं तो उसके क्या क्या एडवांटेज है? साइज रिडक्शन कर दिया आपने तो क्या एडवांटेज है बताइए। All of the given option, तो पहले पहले ऑप्शन में आपको दे दिया कि सारे ऑप्शन सही हैं। देखिए इंप्रूव्ड एब्जॉर्प्शन रेट, देखिए एब्जॉर्प्शन रेट इंप्रूव होगा ड्रग का, है ना, क्योंकि जब साइज रिड्यूस करोगे सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा, है ना, तो ड्रग का एब्जॉर्प्शन रेट इंप्रूव होगा, बिल्कुल होगा। इफेक्टिव ड्राइंग भी इफेक्टिव होगी, जब साइज रिड्यूस हो जाएगा तो ड्राइंग भी इफेक्टिव होगी, यूनिफॉर्मिटी भी होगी। तो आपके देखिए सारे ही ऑप्शन सही दिए हुए हैं, एडवांटेज है साइज रिडक्शन के ये। ओके, फिर आपका क्वेश्चन है next, factor affecting size reduction include all of the following except. मैंने आपसे कहा था कौन कौन से फैक्टर जो है साइज रिडक्शन को अफेक्ट करते हैं, हमने देखा था। तो स्टिकीनेस कर रहा था, बिल्कुल कर रहा था, सॉफ्टनिंग टेम्परेचर भी करेगा, हार्डनेस करेगा, टफनेस करेगा, ये सारे करते हैं। सब्लिमेशन जो है ये नहीं करेगा, है ना। तो सब्लिमेशन का यहाँ पर कुछ काम नहीं है, तो एक्सेप्ट पूछा है तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाओ। ओके, नेक्स्ट है following laws are used to predict energy requirement for comminuting process. तो साइज रिडक्शन की प्रोसेस के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट को प्रिडिक्ट करने के लिए कौन कौन से लॉज हैं यूज़ किए जाते हैं? Rittinger law, Kick's law, Bond law. तो देखिए के बी आर से जो होता है आप इसको याद कर सकते हैं, किक्स लो, बॉन्ड्स लो और रिटिंगर लो, ये तीन लोज होते हैं हमारे साइज रिडक्शन के लिए, है ना। तो लोज ऑप्शन डी हो जाएगा। तो तीनों लोज के नाम आप याद करने हैं क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है।
नेक्स्ट है following is not the mechanism of size reduction. तो हमने मैकेनिज्म देखे साइज रिडक्शन के, तो उसमें देखिए इम्पैक्ट एंड एट्रिशन आया था, बिल्कुल आया था, जो कि हमारी बॉल मिल और जो हमारी फ्लूइड एनर्जी मिल होती है ना, फ्लूइड एनर्जी मिल का जो है प्रिंसिपल होता है। कटिंग भी आया था जो कटर मिल का प्रिंसिपल होता है। इम्पैक्ट आया था क्योंकि हमारा डिसइंटीग्रेटर में इम्पैक्ट होता है और हमारी हैमर मिल में भी इम्पैक्ट होता है, है ना। एल्यूटी एल्यूट्रिएशन जो है साइज सेपरेशन के लिए यूज़ किया जाता है, not for size reduction, option D right हो जाएगा। ओके, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा output of size reduction machine is related to. तो साइज रिडक्शन, साइज रिड्यूसिंग जो मशीन है उसका जो आउटपुट है वो किस रिलेटेड है? बल्क डेंसिटी से, ratio of feed size to product size, temperature या नन, इनमें से कोई नहीं। तो ये हो जाएगा हमारा बल्क डेंसिटी। तो जो आउटपुट होता है साइज रिड्यूसिंग मशीन का वो रिलेटेड होता है to the bulk density. Next question है रोलर मिल का प्रिंसिपल आप लोगों से पूछा, roller mill work on the principle. तो मैंने अभी आपको सारे मिल के प्रिंसिपल बताया, इम्पैक्ट बताया कि इसमें डिसइंटीग्रेटर में इम्पैक्ट होता है और हमारा हैमर मिल में भी इम्पैक्ट होता है, है ना। तो हैमर मिल में भी इम्पैक्ट है, डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट है। कंप्रेशन होता है किसमें? रोलर मिल में, रोलर मिल में कंप्रेशन होता है। कटिंग होता है कटर मिल में, कटर मिल में कटिंग होता है। तो आपसे पूछे क्या रोलर मिल का तो पूछा है ना, तो हाँ, तो ऑप्शन बी हो गया, कंप्रेशन होता है, है ना। बाकी इम्पैक्ट हो गया, कटिंग हो गया, और बॉल मिल और फ्लूइड एनर्जी मिल जो है इन दोनों का क्या था, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन था। अभी बच कौन सी मिल और बच गई, एज रनर, एज रनर मिल बच गई है ना। एज रनर मिल में क्या होता है, क्रशिंग एंड शियरिंग होता है। ओके, तो आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट है hammer mill work on the principle. देखिए आरआरबी में पूछा, केरला में पूछ लिया, तो हैमर मिल में क्या बताया, कटिंग तो कटर मिल में बताया, है ना। और हैमर मिल में इम्पैक्ट बताया, डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट बताया, कंप्रेशन बताया रोलर मिल में, है ना, कंप्रेशन होता है रोलर मिल में, और जो एट्रिशन है ये दिया है, ठीक है। तो ये एट्रिशन जो है इम्पैक्ट और एट्रिशन होता है हमारा बॉल मिल और फ्लूइड एनर्जी मिल में। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन बी हो गया, hammer mill. Next working principle of ball mill. तो बॉल मिल का वर्किंग प्रिंसिपल वही है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा। और फ्लूइड एनर्जी मिल का भी यही होता है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है। ओके, खाली इम्पैक्ट बताया डिसइंटीग्रेटर और हैमर मिल में, क्रशिंग एंड शियरिंग जो होता है एज रनर मिल में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the context of mechanism of size reduction of drug ball mill work on the principle. देखिए फिर से बॉल मिल का प्रिंसिपल देखिए रिसेंटली ही पूछा गया है, तो मैं आपको बता रही हूँ कितना इंपॉर्टेंट है ये, है ना। क्रशिंग एंड शेयरिंग हमने देख लिया, एज रनर मिल में ग्राइंडिंग दिया, शेयरिंग दिया, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा बॉल मिल का और फ्लूइड एनर्जी मिल का। ओके, नेक्स्ट है, in size reduction process thermolabile substance can be milled by using. जो थर्मोलेबाइल सब्सटेंस होते हैं ना, तो उनको मतलब कि साइज रिड्यूस करने के लिए कौन सा जो है इसमें से मिल यूज़ करेंगे, है ना। साइज रिडक्शन के लिए थर्मोलेबाइल सब्सटेंस को साइज रिड्यूस करने के लिए क्या यूज़ करोगे, डिसइंटीग्रेटर यूज़ करोगे, हैमर मिल यूज़ करोगे, बॉल मिल या फ्लूइड एनर्जी मिल। देखिए थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस होते हैं हमारे, सल्फोनामाइड्स है, विटामिन हैं, थर्मोलेबाइल जो है सब्सटेंसेस, तो इनके लिए जो है हमारा फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ किया जाएगा। याद रखना फ्लूइड एनर्जी मिल के बारे में कि जो थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस हैं तो उनके साइज रिडक्शन के लिए हमारा फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ किया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। नहीं से hammer mill is not suitable for size reduction of. तो हैमर मिल का मैंने आपको टेबल पढ़ाया, तो हैमर मिल का प्रिंसिपल तो क्या बताया था, इम्पैक्ट बताया था। हैमर मिल में और डिसइंटीग्रेटर में दोनों में इम्पैक्ट होता है। प्रोडक्ट साइज हैमर मिल का डिफरेंस था four to three twenty five mesh बताया था, है ना। हैमर मिल का जो है आपको जो प्रोडक्ट साइज बताया था। और हैमर मिल जो है मैंने आपसे कहा था कि जो आपका डिसइंटीग्रेटर है, हैमर मिल है और आपका जो एज रनर मिल है, ये almost all drug all drug के लिए यूज़ किए जाते हैं, सभी ड्रग के साइज रिडक्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं। और hammer mill is not used for, किसके लिए यूज़ नहीं करते, एब्रेसिव्स के लिए, है ना। तो एब्रेसिव जो मटेरियल्स होते हैं, एब्रेसिव मटेरियल्स के लिए हैमर मिल और हमारा रोलर मिल यूज़ नहीं होता, ओके। तो आपका देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, soft and sticky, abrasive, friable या फाइब्रस, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। भाई एब्रेसिव्स जो होते हैं ना, एब्रेसिव मटेरियल्स जो होते हैं, एब्रेसिव्स के लिए जो है hammer mill is not used for abrasives, है ना। और जो है आपके नेक्स्ट जो है ऑप्शन में सॉफ्ट एंड स्टिकी दिया है। सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए एक तो फ्लूइड एनर्जी मिल को यूज़ नहीं करोगे, फ्लूइड एनर्जी मिल को यूज़ नहीं करोगे सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए, और हमारा डिसइंटीग्रेटर भी यूज़ नहीं होगा सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए, ओके। और फ्राइबल जो थे, फ्राइबल के लिए हमने कटर मिल को यूज़ नहीं किया था फ्राइबल के लिए, और किस कटर मिल को यूज़ नहीं करा। और फ्राइबल को मैंने आपसे बताया था एफ से फ्राइबल और एफ से fluid energy mill, fluid energy mill को फ्राइबल के लिए आपने यूज़ किया था, है ना। तो ये थोड़ा सा ना याद रखना। और फाइब्रस के लिए मैंने आपको कटर मिल बताया था, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, तो वो मैंने आपको टेबल स्टार्टिंग में बताई ना, तो वो टेबल आप याद रखना, इंपॉर्टेंट टेबल है, ओके। नेक्स्ट है, ये मैंने फिर से बताई दी आपको, है ना, ये टेबल हम देख चुके हैं। नेक्स्ट है fluid energy mill is suitable for size reduction. तो फ्लूइड एनर्जी मिल किसके लिए साइज रिडक्शन के लिए यूज़ करोगे, तो फ्लूइड एनर्जी मिल का पहले तो प्रिंसिपल बताओ, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है। प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में हमने देखा था वन टू थर्टी माइक्रोन देखा था, है ना।
फ्लूइड एनर्जी मिल की बात हो रही है, है ना। तो इसको लो, इसको यूज़ करते हैं, मैंने आपको बताया था एफ से फ्लूइड एनर्जी मिल, एफ से आपके फ्राइबल मटेरियल्स है ना, मॉडरेटली हार्ड और जो फ्राइबल मटेरियल्स होते हैं ना उनके लिए इसको यूज़ करते हो फ्लूइड एनर्जी मिल को। और किसके लिए यूज़ नहीं करते, सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स जो होते हैं ना, सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स उनके लिए यूज़ नहीं करते। अब आपसे पूछा क्या है, किसके सुटेबल है, सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए तो यूज़ नहीं करते, एब्रेसिव्स, हार्ड एंड फ्राइबल या आपका फाइब्रस है ना। तो फ्राइबल के लिए यूज़ करते हैं ना, तो मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल मटेरियल्स के लिए यूज़ करते हैं, तो हार्ड एंड फ्राइबल जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, सुटेबल दिया है ना, तो ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। Okay, next which one of these mill is use for getting very fine powders of vitamins. तो देखिए मैंने आपको थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए कौन सी मिल बताई है ना, थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस है हमारे सल्फोनामाइड्स, विटामिन, इनके लिए जो है हमारी मिल कौन सी यूज़ करोगे, बॉल मिल दिया है, हैमर मिल दिया है, फ्लूइड एनर्जी मिल या रोलर मिल। तो बताइए, देखिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो आपका जो है थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए हमारा फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ किया जाएगा। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next which one of these mill is used for size reduction of fibrous material. तो फाइब्रस मटेरियल्स जो है, फाइब्रस मटेरियल के लिए हमने कौन सी मिल को यूज़ करा था, आपने ये बताना है। ओके, तो देखिए फाइब्रस के लिए जो है आपको रोलर मिल दिया है, हैमर मिल दिया है, कटर मिल दिया है या बॉल मिल दिया है। तो फाइब्रस मटेरियल के लिए जो हमारा कटर मिल आता है ना, कटर मिल का जो है हमने देखा इसका प्रिंसिपल कटिंग होता है और product size cutter mill, disintegrator, edge runner mill, तीनों का product size twenty to eighty mesh देखा था आप लोगों ने, है ना। और कटर मिल को यूज़ करते हैं फाइब्रस जो क्रूड ड्रग्स होती है ना, फाइब्रस क्रूड ड्रग के लिए कटर मिल को यूज़ किया जाता है। और फ्राइबल मटेरियल के लिए जो है कटर मिल को फ्राइबल के लिए यूज़ नहीं करते, फ्राइबल के लिए फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ कर रहे थे। तो size reduction of fibrous material का ही तो पूछा आपसे, है ना। तो फाइब्रस मटेरियल के लिए क्या यूज़ करोगे, आपका जो है कटर मिल यूज़ हो जाएगा, है ना। बाकी रोलर मिल है, इसे किसके लिए यूज़ किया था आपने, roller mill is used for soft materials, soft materials के लिए रोलर मिल को यूज़ करेंगे। ओके, हैमर मिल का बताया था मैंने, ऑलमोस्ट ऑल ड्रग, सभी ड्रग के लिए जो है हैमर मिल और जो है डिसइंटीग्रेटर बताया था, और आपकी जो एज रनर मिल है, है ना, ये लगभग सारे ड्रग के लिए यूज़ करते हैं, hammer mill, disintegrator, edge runner mill. Okay, cutter mill जो है आपका आंसर हो गया फाइब्रस और क्रूड ड्रग्स के लिए, है ना। और बॉल मिल जो होती है ब्रिटल ड्रग के लिए, बॉल मिल किसके लिए, ब्रिटल ड्रग के लिए यूज़ करोगे, ब्रिटल ड्रग। देखिए एफ से फ्राइबल तो एफ से फ्लूइड एनर्जी मिल हो गया, बी से ब्रिटल और बी से बॉल मिल हो गया, दो तो आपने ऐसे याद रख लेने हैं। ओके, आ, बाकी जो फाइब्रस मटेरियल के लिए आपकी कटर मिल हो गई, फाइब्रस के लिए कटर मिल। ओके, तो आंसर ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट है which mill is use to obtain ointment of smooth texture and consistency. तो ऑइंटमेंट के लिए बताइए भाई, बॉल मिल है, कटर मिल है, ट्रिपल रोलर मिल है या एज रनर मिल है। तो देखिए इसके लिए ना आपकी ट्रिपल रोलर मिल होती है, इसमें तीन रोलर होते हैं। ऑइंटमेंट्स जो है इनके लिए आपके ट्रिपल रोलर मिल हो जाएगी, ऑप्शन सी। ओके, जैसे colloidal mill is suitable for manufacturing of, तो कोलोइडल मिल जो है किसके लिए यूज़ करेंगे, कैप्सूल्स के लिए, ऑइंटमेंट के लिए, टूथपेस्ट के लिए, सस्पेंशंस के लिए। तो कोलोइडल मिल होती है ना, तो ये हमारे सस्पेंशंस के लिए यूज़ की जाएगी। ओके, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है roller mill work on the principle, तो रोलर मिल का प्रिंसिपल पूछा है, तो इम्पैक्ट होता है आपका हैमर मिल में और डिसइंटीग्रेटर में, कंप्रेशन आपका रोलर मिल में होता है, एट्रिशन दिया है, कंप्रेशन एंड एट्रिशन, तो रोलर मिल में ना दोनों होते हैं, हाँ कंप्रेशन भी होता है और रोलर मिल में एट्रिशन भी होता है। ओके, तो दोनों करना, ऑप्शन डी करना है इसका। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है particle size of one to thirty micron, एक से तीस माइक्रोन्स के पार्टिकल साइज के, तो देखिए जो प्रोडक्ट साइज था आपका, तो माइक्रोन में तो एक ही मिल में देखा था, बाकी में तो आपने माइक्रोन में नहीं देखा, माइक्रोन में तो एक ही मिल थी जो माइक्रोन में प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होना था जिससे, तो रोलर मिल दिया, hammer mill, fluid energy mill या कटर मिल, तो आपकी फ्लूइड एनर्जी मिल है जिसका प्रिंसिपल हमने इम्पैक्ट एंड, अ, क्या देखा, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन देखा है ना, और जो है ये थर्मोलेबल जो आपके सब्सटेंस होते हैं उनके लिए यूज़ करते हैं, और product size one to thirty micron जो है वो ऑब्टेन होता है, और इसको जो है मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल मटेरियल्स के लिए हमारा फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ किया जाता है, and fluid energy mill is not used for soft and sticky materials के लिए इसको यूज़ नहीं करते। सारी बातें रिवाइज करते हुए चलिए। ओके, अभी और भी बातें हैं फ्लूइड एनर्जी मिल के आगे आएंगी, फ्लूइड, फ्लूइड एनर्जी मिल के बारे में, तो अभी इतनी तो याद रखिए, है ना। क्या क्या, एक तो प्रिंसिपल क्या बताया, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, दूसरा जो है फ्लूइड एनर्जी मिल का product size one to thirty micron है, तीसरा fluid energy mill is used for moderately जो आपके हार्ड एंड फ्राइबल मटेरियल्स के लिए, एंड चौथा fluid energy mill is not used for soft and sticky materials. Okay, चार बातें याद करिए, आगे और भी बातें आएंगी वो मैं बताऊंगी। पांचवा वो ये थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस वाला है ना, इनके लिए यूज़ करते हैं इसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक conical rotor and stator is present in colloidal mill, ball mill, hammer mill. तो देखिए ये आपका जो ना कोलोइडल मिल में प्रेजेंट है, तो कोनिकल रोटर और स्टेटर होता है। ओके, ना select mill for a low melting drug. देखिए थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए आपने कौन सी मिल देखी, फ्लूइड एनर्जी मिल, तो लो मेल्टिंग ड्रग के लिए कौन सी मिल होगी, फ्लूइड एनर्जी मिल ही होगी, है ना। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, फ्लूइड एनर्जी मिल यूज करेंगे, जिसका प्रिंसिपल हमने इम्पैक्ट एंड एट्रिशन देखा, प्रोडक्ट साइज जो था माइक्रोन में ऑब्टेन हुआ था, है ना, कितने माइक्रोन था, one to thirty micron product size obtain हुआ था। और फ्लूइड एनर्जी मिल किसके लिए यूज करते हैं, moderately hard and friable materials के लिए यूज करते हैं, सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए यूज नहीं करते, और जो है लो मेल्टिंग ड्रग के लिए यूज करेंगे, थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए यूज करेंगे। फ्लूइड एनर्जी मिल की बात हो रही है, ध्यान रखने सारी बातें काफी इंपॉर्टेंट है fluid energy mill. Okay, next हमारा क्वेश्चन है one of the following mill work on both principle of inter particle attrition and impact. दोनों प्रिंसिपल है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, किसका प्रिंसिपल है, ये इम्पैक्ट भी है उसमें एट्रिशन भी, बताओ कौन सी मिल है ये, किसकी मिल की बात हो रही है।
देखो आ, कटर मिल में तो कटिंग होता है, है ना, हैमर मिल में इम्पैक्ट होता है और रोलर मिल में कंप्रेशन दे पढ़ते हो। तो फ्लूइड एनर्जी मिल में इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है और बॉल मिल में भी इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है which one of these machine does not contain any moving, कोई भी मूविंग पार्ट प्रेजेंट नहीं है। Ball mill, disintegrator, fluid energy mill, colloidal mill. तो ये फ्लूइड एनर्जी मिल है जो लो मेल्टिंग ड्रग के लिए यूज़ करते हो, थर्मोलेबाइल ड्रग्स के लिए यूज़ करते हो। इसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं होता, इसलिए इसमें कोई भी कंटामिनेशन नहीं होता। और जो है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन इसका प्रिंसिपल होता है, है ना। और इसमें प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में ऑब्टेन होता है, वन टू थर्टी माइक्रोन होता है। और इसको यूज़ करते हैं किसके लिए, मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल जो ड्रग्स हैं उनके लिए यूज़ करते हैं, सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए यूज़ नहीं करते फ्लूइड एनर्जी मिल को, है ना। इसमें जो है कह रहे हैं does not contain any moving part, कोई भी मूविंग पार्ट प्रेजेंट नहीं है इसमें। थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए यूज़ करोगे, लो मेल्टिंग ड्रग्स के लिए यूज़ करोगे। फ्लूइड एनर्जी मिल के बारे में सारी बातें याद रखनी है आप लोगों ने। नेक्स्ट है which mill is used for powdering hard crude drug. देखिए हार्ड क्रूड ड्रग जो है मैंने आपको बताया था, जो, अम, अ, ऑलमोस्ट सभी ड्रग्स के लिए हमने देखा था, हैमर मिल जो है, एज रनर मिल है और डिसइंटीग्रेटर है, ये सभी ड्रग के लिए यूज़ करते हैं। तो डिसइंटीग्रेटर में था almost all drug including very hard drug, बहुत हार्ड ड्रग के लिए भी डिसइंटीग्रेटर यूज होता है। Edge runner mill, colloidal mill, disintegrator या फ्लूइड एनर्जी मिल। तो कह रहे हैं हार्ड क्रूड ड्रग के लिए डिसइंटीग्रेटर यूज करना है। ओके, याद रहेगा डिसइंटीग्रेटर का प्रिंसिपल जो हमारा क्या है, जो हैमर मिल का है इम्पैक्ट वही डिसइंटीग्रेटर का है, है ना। और प्रोडक्ट साइज मैंने आपको डिसइंटीग्रेटर क्या बताया, कटर मिल, डिसइंटीग्रेटर और एज रनर मिल, तीनों का बताया twenty to eighty mesh product size बताया। डिसइंटीग्रेटर को almost all drug including very hard, hard drug के लिए यूज़ करोगे डिसइंटीग्रेटर को, और किसके लिए यूज़ नहीं करोगे, सॉफ्ट और स्टिकी के लिए यूज़ नहीं करोगे। जैसे कि आपने फ्लूइड एनर्जी मिल को यूज़ नहीं किया सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए, वैसे डिसइंटीग्रेटर भी नहीं यूज़ करना सॉफ्ट एंड स्टिकी मटेरियल्स के लिए। ओके, ये सारी बात याद रहेगी। तो हार्ड, अ, क्रूड ड्रग के लिए हमारा डिसइंटीग्रेटर हो गया। बाकी एज रनर मिल कहते हैं कि ऑलमोस्ट ऑल ड्रग सभी ड्रग के लिए यूज़ करेंगे, है ना। कोलोइडल मिल्स जो है हमने सस्पेंशन के लिए अभी देखी थी, है ना। और आपका जो है फ्लूइड एनर्जी मिल, तो मैंने आपको बता रखा है एफ से फ्लूइड एनर्जी मिल, एफ से आपका फ्राइबल, है ना, मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल मटेरियल्स के लिए यूज़ करेंगे fluid energy mill. Okay, next question है product size of twenty to eighty mesh में भी ऑब्टेन। तो अभी तो बताया सी डी ई, है ना, कटर मिल, डिसइंटीग्रेटर और एज रनर मिल, तीनों का जो है प्रोडक्ट साइज क्या है, ट्वेंटी टू एटी मैश है। ओके, और देखिए आपको इनमें से तीनों में से एक ही दिया, कटर मिल दी हो तो ऑप्शन डी हो जाएगा, है ना। बाकी फ्लूइड एनर्जी में तो एक से तीस माइक्रोन का साइज ऑब्टेन हो रहा था, है ना। बॉल मिल, बॉल मिल के साथ एक मिल का और बताया था, कौन सी बॉल मिल और रोलर मिल, मैंने आपसे कहा था ना R B, R R B से याद कर लो, क्या था, twenty two two hundred mesh, है ना।
हैमर मिल का क्या बताया था, जो हैमर मिल है इसमें अलग सा था, फोर से थ्री ट्वेंटी फाइव मैश का प्रोडक्ट साइज था, है ना। तो ट्वेंटी टू एट्टी के लिए बता दिया मैंने आपको कटर मिल। कटर मिल में जो है प्रिंसिपल कटिंग होता है और इसको जो है फाइब्रस जो क्रूड ड्रग जो है, है ना, उनके लिए कटर मिल को यूज़ करते हैं। और cutter mill is not use for friable material, क्योंकि फ्राइबल के लिए तो हमने फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ करी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, product size of twenty to two hundred mesh. तो ट्वेंटी टू हंड्रेड मैश के लिए दो मिल मैंने आपको बताई है ना, कौन सी आर आर बी से जो हमने नाम याद करा, तो इसका आर बी ले लो, roller mill and ball mill. तो ऑप्शन में आपको बॉल मिल दी हुई है, है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। बाकी हैमर मिल का थोड़ा सा डिफरेंस था, क्या था प्रोडक्ट साइज फोर से तीन सौ पच्चीस, four to three twenty five जो है four three two five, four to three twenty five mesh का प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन होता है किसमें, हैमर मिल में। फ्लूइड एनर्जी मिल जो है इसमें माइक्रोन में था, वन टू थर्टी माइक्रोन था, है ना। कटर मिल, डिसइंटीग्रेटर और एजरनल मिल तीनों में सेम था, ट्वेंटी टू एटी मैश का प्रोडक्ट साइज था। तो मेरे मेरे हिसाब से आपको प्रोडक्ट साइज सारी मिल्स के याद हो चुके हैं अभी तक मेरे हिसाब से, I think so. Next question देखिए, which of the following mill is used for grinding of toxic materials. देखिए टॉक्सिक मटेरियल्स के लिए कौन सी मिल यूज़ करोगे ये बताओ आप लोग मुझे भाई। Ball mill, disintegrator, fluid energy mill या कोलॉइडल मिल। ओके, तो टॉक्सिक जो मटेरियल्स होते हैं ना तो उनके लिए ना बॉल मिल यूज़ करी जाएगी। ओके, टॉक्सिक मटेरियल के लिए बॉल मिल, जिसका प्रिंसिपल है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, जैसे कि फ्लूइड फ्लूइड एनर्जी मिल का होता है वैसा ही इम्पैक्ट एंड एट्रिशन हमारी बॉल मिल का है। बॉल मिल का प्रोडक्ट साइज हमने देखा, बॉल मिल और रोलर मिल दोनों का हमने twenty to two hundred mesh देख लिया, है ना। और बॉल मिल जो होती है हमारी ब्रिटल ड्रग के लिए भी यूज़ करते हैं और किसके लिए यूज़ नहीं करते, बॉल मिल सॉफ्ट मटेरियल्स के लिए, है ना, और टॉक्सिक मटेरियल्स के लिए बॉल मिल यूज़ होगी। तो ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, which of the following statement is true about fluid energy mill. तो फ्लूइड एनर्जी मिल के बारे में तो बहुत सारी बातें हमने पता कर ली। एक तो प्रिंसिपल क्या होता है, इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, है ना। दूसरा प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में होता है, वन टू थर्टी माइक्रोन होता है। तीसरा यूज़ करते हैं किसके लिए, मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल मटेरियल्स के लिए यूज़ करते हैं। किसके लिए यूज़ नहीं करते, सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए यूज़ नहीं करते। थर्मोलेबाइल सब्सटेंसेस के लिए कौन सी मिल यूज़ करोगे, फ्लूइड एनर्जी मिल, है ना। और लो मेल्टिंग ड्रग्स के लिए फ्लूइड एनर्जी मिल। और जो है इसमें कोई भी मूविंग पार्ट कौन सी मिल में नहीं है, फ्लूइड एनर्जी मिल में नहीं है। कोई भी कंटामिनेशन नहीं होगा, फ्लूइड एनर्जी मिल में नहीं होगा, है ना। तो यही सारी बातें थी ना। अभी ऑप्शन पढ़ो, क्या क्या ऑप्शन दिए, इनमें से कोई ऑप्शन मिलेगा। देखिए there is no wear of mill hence there is no contamination of the product, तो बिल्कुल सही बात है। देखिए कोई भी वियर नहीं होता इसमें, कोई भी मूविंग पार्ट नहीं है, तो कोई भी कंटामिनेशन के चांसेस नहीं है। क्या यूज़ करेंगे for grinding heat sensitive substances, thermolabile substances के लिए, जैसे सल्फोनामाइड्स, विटामिन, एंटीबायोटिक्स के लिए हमारी फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ की जाएगी, याद रखना है। तो आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बोथ, दोनों बातें फ्लूइड एनर्जी मिल की सही लिखी हुई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The mill consist of three roller, देखिए नाम से पता करो, थ्री रोलर, तीन के लिए ट्रिपल वर्ड यूज हो जाएगा। देखिए triple roller mill, ball mill, roller mill, none, तो ट्रिपल रोलर मिल हो जाएगी ना, जो ऑइंटमेंट्स वगैरह के लिए यूज करते हैं। ओके, नेक्स्ट है contamination of milled part is very low और नेग्लिजिबल। देखिए कंटामिनेशन बहुत ही कम है, तो किसमें बताया था, नो वियर, कोई भी वियर नहीं है, कोई भी मूविंग पार्ट नहीं है, तो कोई भी कंटामिनेशन नहीं है। किसके बारे में बताया था, disintegrator, ball mill, hammer mill या फ्लूइड एनर्जी मिल। तो फ्लूइड एनर्जी मिल के बारे में बताया था, no wear, no moving part, no contamination, है ना। और जो है लो मेल्टिंग ड्रग्स के लिए यूज़ करते हैं, थर्मोलेबाइल ड्रग्स के लिए जो है उनके लिए बॉल में हमें जो है फ्लूइड एनर्जी मिल यूज़ की जाती है। ओके, क्लियर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट यही लिखा हुआ है इसमें, particle size is chiefly reduced in fluid energy mill by. तो देखिए कितनी बार एक क्वेश्चन आया है, फ्लूइड एनर्जी मिल में इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, बॉल मिल में भी इम्पैक्ट एंड एट्रिशन होता है, कटर मिल में कटिंग होता है, इम्पैक्ट होता है डिसइंटीग्रेटर में, और हैमर मिल में भी इम्पैक्ट होता है। Okay, pressure as it is नहीं होता, बाकी कंप्रेशन होता है आपका किसमें, आर रोलर मिल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिसइंटीग्रेटर का प्रिंसिपल पूछा है, तो डिसइंटीग्रेटर हमारा किसमें है, हैमर मिल में भी आ, मतलब डिसइंटीग्रेटर में भी और हैमर मिल में भी इम्पैक्ट होता है प्रिंसिपल, है ना। तो डिसइंटीग्रेटर का प्रिंसिपल इम्पैक्ट है, हैमर मिल का भी इम्पैक्ट है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है efficiency of ball mills depends on, ball mill की एफिशिएंसी किस पे डिपेंड करेगी, डेंसिटी ऑफ बॉल, बॉल की डेंसिटी पर, स्पीड पर, या moisture content of the feed, feed के मॉइस्चर कंटेंट पर। तो किस पर बॉल मिल की एफिशिएंसी डिपेंड करेगी या सभी पे डिपेंड करेगी, बताइए। बिल्कुल सही, सभी पे डिपेंड करेगी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है efficiency of ball mill is maximum, कह रहे बॉल मिल की एफिशिएंसी जो है मैक्सिमम कब होती है, लो स्पीड पर, हाई स्पीड पर, टू थर्ड स्पीड पर या वेरी हाई स्पीड पर। तो एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है पता है कब, टू थर्ड स्पीड होती है ना, जब बॉल मिल की एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है, ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है give the name of the mill in which no wear occur, कह रहे कोई भी वियर प्रेजेंट नहीं है, कोई भी वियर नहीं है, कोई भी कंटामिनेशन नहीं है, कोई भी मूविंग पार्ट नहीं है। कौन सी मिल की बताया मैंने आपको, fluid energy mill, roller mill, ball mill, edge runner mill. तो हमने बात करी है फ्लूइड एनर्जी मिल की, no wear, no moving part, no contamination. Thermolabile substances के लिए, सल्फोनामाइड, विटामिन, एंटीबायोटिक के लिए, लो मेल्टिंग ड्रग के लिए यूज़ करते हैं इसको, है ना। प्रोडक्ट साइज माइक्रोन में ऑब्टेन होता है, प्रिंसिपल इम्पैक्ट एंड एट्रिशन है, मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल ड्रग के लिए यूज़ करते हैं, सॉफ्ट एंड स्टिकी के लिए यूज़ नहीं करते। ये सारी बात फ्लूइड एनर्जी मिल की आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि मैंने वीडियो में इतनी बार रिपीट कर दिया है ना, तो अभी तक तो मेरे बच्चों को याद होगी होगी। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है for better particle size reduction ball mill should be operated at dash speed, critical speed about sixty percent of critical, अब अबव क्रिटिकल है टेन परसेंट ऑफ क्रिटिकल, तो ये हो जाएगा above sixty percent of critical. Okay, ऑप्शन बी नेक्स्ट है which of the following law is not related to size reduction. तो साइज रिडक्शन के लॉ कौन कौन से पढ़े हैं अभी तक हम लोगों ने, मैंने आपको बताया था अभी, क्या बताया था, के बी आर, है ना, Kick's law, Bond law, Rittinger law, है ना, फिक्स लो नहीं बताया मैंने आपको, ऑप्शन ए हो जाएगा। नोट पूछा आप लोगों से, Kick's law, Bond law, Rittinger law होता है। क्लियर है। नेक्स्ट है हार्डिंज मिल वेरिएंट है किसका, तो ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, रोटेरी कटर मिल का, बॉल मिल का, हैमर मिल या फ्लूइड एनर्जी मिल। देखिए बॉल मिल का ही एक वेरिएंट होता है Hardinge mill. Okay, next question है which of the following use the violent turbulence of air and steam to reduce the particle size by interparticular attrition. बताओ, कटर मिल जिसमें कटिंग था, फ्लूइड एनर्जी मिल में होता है impact and attrition, roller mill है या कोलोइडल मिल, तो ये आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, फ्लूइड एनर्जी मिल की बात हो रही है। ओके, नेक्स्ट है which one of the size reduction apparatus work based on principle. वही देखिए इम्पैक्ट एंड एट्रिशन प्रिंसिपल आया, बहुत बार मैं कह रही हूँ, बहुत सारे सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं। बॉल मिल में होता है impact and attrition, fluid energy mill में भी होता है, रोलर मिल में तो कंप्रेशन होता है, डिसइंटीग्रेटर में क्या होता है, इम्पैक्ट होता है, है, हैमर मिल लिखा हुआ है, डिसइंटीग्रेटर में भी तो इम्पैक्ट होता है ना, तो वो मेरे याद आ रहा है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which produce one to twenty micron size. वो माइक्रोन में तो एक ही मिल में माइक्रोन में जो है प्रोडक्ट साइज ऑब्टेन हुआ था ना, एक ही तो मिल थी। बॉल मिल में तो वही था जो किसमें था, बी आर, जो R B R R B से रोलर मिल है ना, ट्वेंटी से टू हंड्रेड मैश का। हैमर मिल में अलग सा था, आ, जो है थ्री, आ, जो कितना था इसमें थ्री ट्वेंटी फाइव था, फोर से थ्री ट्वेंटी फाइव मैश का, है ना। फ्लूइड एनर्जी मिल में माइक्रोन में था, तो आंसर ऑप्शन सी हो गया। Disintegrator cutter mill, disintegrator edge runner mill में ट्वेंटी टू एट्टी मैश का था। ओके, तो देखिए प्रोडक्ट साइज सारी मिलके जो है हम कर चुके हैं, है ना। तो इसका क्या हो गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, as per the sieving method powder is pass through set of sieves which are arrange. तो हमने साइज रिडक्शन और साइज सेपरेशन लिया है ना, तो साइज रिडक्शन के बाद आपका साइज सेपरेट करेंगे, सेपरेशन भी तो करेंगे साइज रिड्यूस करने के बाद में, है ना। तो कह रहे हैं जो सीविंग मेथड होता है, कह रहे पाउडर को पास करते हैं through a set of sieves, powder को पास किया जाता है सीव्स के सेट, मतलब कि बहुत सारी सीव्स से पास किया जाता है, तो वो अरेंज होती है, कैसे अरेंज होती है, भाई रैंडम ऑर्डर में अरेंज होती है, असेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग, एनी प्लेस। देखिए वो ना जो है डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होती है, ओके, डिसेंडिंग ऑर्डर में, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। Okay, next which force is used in cyclone separator. देखिए साइक्लोन सेपरेटर जो है साइज सेपरेशन के लिए यूज किया जाता है, एक तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। ओके, तो इसमें कौन सा फोर्स यूज होता है? तो ये बहुत बार, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ है। देखिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यूज किया जाता है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। ग्रेविटेशनल, फ्रिक्शनल, एयर रेजिस्टेंस नहीं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Various method used for size separation. तो साइज सेपरेशन के पता है कौन कौन से मेथड्स होते हैं? देखिए सीविंग मेथड से साइज सेपरेट करेंगे, एयर सेपरेटर होता है, साइक्लोन सेपरेटर होता है, एल्यूट्रिएशन भी साइज सेपरेशन के लिए यूज़ किया जाता है। सारे के सारे मेथड साइज सेपरेशन के हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है IP specifies dash grade of powder. तो आईपी ने पाउडर की कितनी ग्रेड को स्पेसिफाई किया है? वन, टू, थ्री, फाइव या थ्री। तो कितनी है पाउडर्स की ग्रेड? पाँच होती है। कौन कौन सी होती है? आ, कोर्स होता है, उसके बाद moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन। ओके, तो ये पाँच ग्रेड है, तो इन पांचों के नाम अभी आपको याद भी हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following true है, बताइए कौन सा ट्रू है। अब पढ़ो ऑप्शन, बताओ कौन सा ट्रू है। Pharmacopoeia has prescribed upper and lower limit for three coarse grade of powder, है ना। तो कह रहे हैं जो तीन कोर्स ग्रेड ऑफ पाउडर हैं, है ना, तो उनके लिए तो कह रहे हैं upper and lower limit prescribe करे फार्माकोपिया ने। फिर कह रहे फार्माकोपिया ने प्रिस्क्राइब करा only upper limit two fine grade of powders के लिए। फिर कह रहे एल्यूट्रिएशन टैंक जो होता है यूज़ करते हैं सेपरेट करने के लिए coarse and fine particles of powder after levigation. Levigation के बाद में जो पाउडर ऑब्टेन होता है ना, है ना, तो उसको सेपरेट करने के लिए कह रहे हैं एल्यूट्रेशन टैंक यूज़ करते हैं। फिर कह रहे हैं air separator is often attach to ball mill. जो बॉल मिल है उसे कह रहे हैं एयर सेपरेटर को अटैच कर देंगे या हैमर मिल से to separate and return oversized particle for further size reduction. ये तो कह रहे हैं कि कौन सी बात सही है, अभी सारी ही सही हैं, तो सारी ही बातें सही लिखी हुई है। ओके, ऑप्शन आपका ई हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट है working of mechanical sieving device are based on. तो मैकेनिकल सीविंग डिवाइस है, इसकी वर्किंग किसके ऊपर बेस्ड होती है? एजिटेशन होता है, ब्रशिंग होता है, सेंट्रीफ्यूगल या ऑल। देखिए सारी ही बातें सही लिखी हुई है तो ऑप्शन डी हो जाएगा। Okay, agitation, brushing and centrifugal. Okay, next है powder passing through sieve number forty four. ऐसा पाउडर, देखिए मैंने आपको पाउडर बताया, कोर्स, देखिए हम्म, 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 यहाँ पर लिखती हूँ, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very fine, very fine. Okay, ठीक है। तो देखिए क्या बताया आपसे, तो इसमें ना ये है आपके पाउडर के टाइप है, है ना। तो इसके लिए जो है आपका एक कह रहा है कि ये powder passing through sieve number forty four, तो सीव नंबर बताने हैं आपने, ये पाउडर की ग्रेड मैंने आपको बता दी। तो फर्स्ट के लिए टेन, फिर ट्वेंटी टू, फिर फोर्टी फोर, फिर एटी फाइव, फिर वन ट्वेंटी। इतना अगर आप लोग याद कर लोगे ना तो आपका क्वेश्चन निकल के आ जाएगा। Ten, twenty two, forty four, eighty five, one twenty, okay, इतना आपको पता होना चाहिए, फिर हमारा आंसर निकल आता है। देखिए powder passing through sieve number forty four completely and not more than forty percent of particle pass through sieve number eighty five is termed as. तो फोर्टी फोर से कम्प्लीटली पास हो रहा है ना, तो ये थर्ड नंबर वाला फोर्टी फोर है। तो कोर्स नहीं होगा तो फर्स्ट वाला है सीव नंबर टेन से कम्प्लीटली पास होगा। मॉडरेटली कोर्स दिया हुआ है आपको ट्वेंटी टू से कम्प्लीटली पास होगा। Coarse moderately, coarse moderately fine जो है फोर्टी फोर से कम्प्लीटली पास होगा। फाइन वाला जो है एटी फाइव से कम्प्लीटली पास होगा, और फिर वेरी फाइन वाला वन ट्वेंटी से कम्प्लीटली पास होता है। ओके, हाँ, तो आपका फोर्टी फोर वाला आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी है ना ये, हम्म बिल्कुल सही है। Coarse moderately, coarse moderately fine है ना, तो ऑप्शन बी मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो चुका है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ओके, तो इसकी एक टेबल है, देखिए ये, ये टेबल आपको याद होनी चाहिए। वैसे मैंने आपको बताया उतना भी याद कर लोगे तो भी बन जाएगा आपका आंसर, कहीं जाने वाला नहीं है। देखिए ग्रेड ऑफ पाउडर एक तरफ, coarse moderately coarse moderately fine, fine very fine, sieve through which all particle, सारे सारे पार्टिकल्स पास होंगे टेन कोर्स के लिए, twenty two moderately coarse, forty four moderately fine, eighty five fine के लिए, वेरी फाइन के लिए वन ट्वेंटी। फिर कह रहे हैं sieve through which not more than forty percent of particle pass, तो इसके लिए जो है इसको ऐसे भी कहते हैं टेन बाई फोर्टी फोर याद रखते हैं कोर्स के लिए, मॉडरेटली कोर्स के लिए ट्वेंटी टू बाई सिक्सटी याद रखते हैं, है ना, मॉडरेटली फाइन के लिए forty four by eighty five, fine के लिए eighty five by one twenty, और इसके लिए वेरी फाइन के लिए सारे पार्टिकल पास होंगे वन ट्वेंटी से, sieve number through which not more than forty percent particle pass होंगे थ्री फिफ्टी वाली सीव से। ओके, याद रहेगा, ठीक है, तो आप ये भी याद कर लेते हो ना तो भी आपका आंसर बन जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to I P B P very fine powder is one of which, very fine, very fine, ये वाला वेरी फाइन है ना, uh, तो देखिए all particle pass through one twenty number sieve हो जाएगा, वैसे तो आंसर तो यही होना है, है ना, वन ट्वेंटी से सारे के सारे पार्टिकल पास होते हैं। कह रहे ninety percent particle pass through three fifty number sieve, तो नाइन्टी परसेंट नहीं, वो फोर्टी परसेंट वाला क्राइटेरिया, नाइन्टी परसेंट नहीं होता है ना। ऑल पार्टिकल पास होंगे थ्री फिफ्टी से नहीं वन ट्वेंटी से होंगे, फिर नाइन्टी परसेंट, ठीक है, तो आंसर क्या हो गया ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट है following is termed as moderately fine powder, moderately fine, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very okay. तो अब बताओ मॉडरेटली फाइन का पूछा है, ये लगा दो 85 120, ये वाला आएगा, है ना, मॉडरेटली फाइन। तो ये तो कोर्स हो गया, ये मॉडरेटली कोर्स हो गया, ये मॉडरेटली फाइन हो गया, ऑप्शन सी। फिर आपका हो गया फाइन होता है 85, 120 वाला वेरी फाइन, है ना। तो ऑप्शन सी मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो चुका। नेक्स्ट क्वेश्चन है limit of sieve number for coarse. Coarse first वाला ही है, कोर्स यही है, है ना, कोर्स, मॉडरेटली कोर्स, फिर मॉडरेटली फाइन, फाइन वाला 85 वाला होता है, उसके बाद ये वेरी फाइन दिया है। ओके, तो ऑप्शन ए राइट हो गया मेरे हिसाब से, क्लियर है। नेक्स्ट है वेरी फाइन पाउडर का पूछा है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very fine, 10, 22, 44, 85, 120, ऐसे याद कर लो, 10, 22, 44, 85, 120। ओके, क्या पूछा वेरी फाइन कौन सा है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very fine, ये वाला है 120 वाला, है ना। तो भी देख लीजिए, तो 85 तो आपका फाइन के लिए हो जाएगा, 100 नहीं है इसमें, 44 आपका ये मॉडरेटली फाइन के लिए, तो वेरी फाइन के लिए ऑप्शन डी 120। ओके, next limit of sieve number for moderately coarse के लिए, कोर्स के लिए तो ये है coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और ये वेरी फाइन के लिए, है ना। तो आपसे क्या पूछा, कोर्स के लिए पूछा है ना, नहीं मॉडरेटली कोर्स है ना, coarse, moderately coarse, coarse, moderately coarse, मैंने एम एफ क्यों लिख दिया, कोर्स के लिए ये, ये मॉडरेटली कोर्स के लिए, ये मॉडरेटली फाइन, तो मॉडरेटली कोर्स का पूछा ना आपसे, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा ना, coarse, moderately coarse, option B. Okay, next देखिए sieve number 10 contain, sieve number जो होता है ना आपका सीव का नंबर, तो सीव नंबर 10 का क्या मतलब है, 10 wire per inch in each direction, 10 mesh per inch in each direction, है ना। तो सीव नंबर 10 जो होता है उसमें 10 मैश होते हैं, है ना, 10 मैश होते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा, 10 mesh per inch in each direction, option B हो जाएगा। ओके, next the IP specification for nominal mesh aperture size of 180 microns correspond to. अब देखिए आपको नॉमिनल मैश अपर्चर साइज दे दिया आपने, देखिए पाउडर की ग्रेड पढ़ ली, है ना, पाउडर की ग्रेड पढ़ ली और आपने सीव नंबर पढ़ लिया। अभी आपको क्या पढ़ना है, नॉमिनल मैश अपर्चर साइज।
है ना। तो आपको अब क्या पढ़ना है, नॉमिनल मैश अपर्चर साइज पढ़ना है। देखिए पाउडर की ग्रेड आपने पढ़ ली, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, very fine. अब आपने जो है सीव नंबर पढ़ लिए दस, बाईस, चवालीस, पिचासी, एक सौ बीस। अब आपने लेकिन ये नॉमिनल मैश अपर्चर साइज पूछ लिया आपसे, ये डी एस प्लस बी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, है ना। तो इतना डीप में आपको जाना है, ओके। तो ये तो आपको पता है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन, है ना। दस, बाईस, चवालीस, पिचासी, एक सौ बीस। अभी आपसे नॉमिनल मैश अपर्चर साइज पूछा है, नॉमिनल मैश अपर्चर साइज ये और आपको पता होना चाहिए कि भाई आपका जो है टेन नंबर की सीव के लिए क्या है, ट्वेंटी टू वाली के लिए क्या है, forty four, eighty five, one twenty, इन पांच का ही एग्जाम में पूछा गया है मोस्टली। तो यही आप कर लोगे ना तो निकल के आ जाएगा आपका आंसर। तो वन आपको nominal mesh aperture size one eighty micron दिया है, वन एटी माइक्रोन तो आपको दिया है, तो बताना किसका है ये, है ना। फोर्टी फोर वाली का है कि भाई इसका है, एटी फाइव का है, हंड्रेड का है, सिक्सटी का है, ओके। तो वन एटी माइक्रोन्स जो होता है ना, ये सीव नंबर एटी फाइव का होता है, जो आपका कौन सा है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine, fine वाले के लिए है ये, जो फाइन वाली आपका जो पाउडर की ग्रेड है जिसके लिए आपका सीव नंबर एटी फाइव है, तो उसके लिए nominal mesh aperture size one eighty micrometer है, माइक्रोन्स है, ओके। तो याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन बना हुआ है तीन चार एग्जाम में, है ना। तो आपने याद रखना है कि भाई एटी फाइव नंबर की जो सीव नंबर है तो उसके लिए हमारा नॉमिनल मैश अपर्चर साइज क्या है, वन एटी माइक्रोन है, ओके। बाकी मैंने आगे सारे लिखे हुए हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। ऑप्शन बी क्लियर कर लीजिए, ओके। देखिए ये है कोर्स, ये मॉडरेटली कोर्स, ये मॉडरेटली फाइन, ये फाइन और ये वेरी फाइन, है ना। तो आपसे पूछा था एटी फाइव के लिए, मतलब वन एटी वाला कौन किसके लिए, तो एटी फाइव के लिए। तो टेन नंबर की सीव के लिए one point seven M M, M M तो सिर्फ एक में है, टेन नंबर की सीव में एम एम है, बाकी सब में माइक्रोन में है। एम एम सिर्फ एक में है, किसमें, टेन नंबर के लिए कोर्स के लिए, है ना। इसमें एम एम में है one point seven M M. फिर आपका ट्वेंटी टू के लिए सेवन टेन माइक्रोन्स है, फोर्टी फोर के लिए three fifty five microns, eighty five के लिए वन एटी माइक्रोन्स और वन ट्वेंटी के लिए one twenty five microns, okay. तो ये याद करने ही पड़ेंगे, कोई दूसरा ऑप्शन तो है नहीं, ओके। अब देखिए fine powder is a powder of which all the particle pass through a sieve sieve with nominal mesh aperture size. अब आपसे नॉमिनल मैश अपर्चर साइज पूछा है, किसके लिए, आपको पाउडर की ग्रेड दे रखी है, कौन सी दे रखी है, fine powder, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन। तो आपसे पूछिए कौन सी फाइन, ये वाली फाइन है ना। तो जो हमने देखा था ना एटी फाइव, इसके लिए जो आपका सी नंबर एटी फाइव करा, तो इसके लिए वन एटी माइक्रोन हमने देखा था, है ना, एटी फाइव वाले के लिए वन एटी देखा था, तो वही है, तो आपका आंसर तो वही हो जाएगा।
एम एम में जो है कोर्स के लिए आया था, एम एम में सिर्फ कोर्स के लिए एम एम में था, बाकी सब में माइक्रोन में था। जो फर्स्ट वाला था कोर्स वाला जिसके लिए सीव नंबर टेन होता है ना, उसके लिए one point seven M M था, है ना, बाकी आपका सबके लिए माइक्रोन में था। ओके, ये ट्वेंटी टू वाला कोर्स के बाद मॉडरेटली कोर्स के लिए जो हमने सेवन टेन माइक्रोन्स में देखा था, है ना। उसके बाद कोर्स मॉडरेटली कोर्स और जो है ये forty four coarse moderately moderately fine, moderately fine के लिए हमारा जो है forty four sieve number three fifty five microns में था। उसके बाद फाइन वाले के लिए एटी फाइव तो सीव नंबर था, वन एटी माइक्रोन्स का जो है नॉमिनल मैश अपर्चर साइज है। लास्ट में जो है वेरी फाइन के लिए वन ट्वेंटी जो है सीव नंबर और वन ट्वेंटी फाइव माइक्रोन्स का नॉमिनल मैश अपर्चर साइज। मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो चुका है, है ना। अब फिर से देखिए वही क्वेश्चन है, nominal mesh aperture size through which fine, ये तो वही है फाइन, वही क्वेश्चन आई थिंक रिपीट हो गया दोबारा से ना, हाँ वही है। Okay, option D. Next nominal mesh aperture size through which, अब कोर्स का पूछा, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन, है ना। Ten, twenty two, forty four, eighty five और ये वन ट्वेंटी। ओके, तो टेन के लिए one point seven M M देखा, एम एम तो सिर्फ इसी में था, है ना, एम एम सिर्फ एक में था नॉमिनल मैश अपर्चर साइज, है ना, बाकी सबका जो है माइक्रोन्स में था, है ना। तो one point seven M M देखा, उसके बाद सेवन हंड्रेड टेन माइक्रोन देखा, उसके बाद आपने क्या देखा फोर्टी फोर वाले के लिए थ्री फिफ्टी फाइव माइक्रोन देखा, एटी फाइव वाले का वन एटी माइक्रोन था, वन ट्वेंटी वाले का वन ट्वेंटी फाइव माइक्रोन था, है ना। क्लियर है, तो बिल्कुल सही है। अभी कोर्स का पूछा, फर्स्ट वाले का पूछा तो वन पॉइंट सेवन एम एम याद रखना है। ओके, ऑप्शन ए क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, degree of particle size of a powder is expressed in pharmacopoeia in form of. Okay, तो कह रहे हैं degree of particle size of powder, powder powder का जो पार्टिकल साइज है तो उसको एक्सप्रेस करते हैं फार्माकोपिया में किस फॉर्म में, sieve number, amount of powder pass through sieve, nominal mesh aperture size of sieve, approximate percentage sieving area. तो ये हो जाएगा nominal mesh aperture size of sieve. Okay, next in the sieving method powder is pass through set of sieves which are arrange. तो हमने देख लिया डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होती है ना, फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया ऑप्शन ए वन, है ना। नेक्स्ट साइक्लोन सेपरेटर में पाउडर इज सेपरेटेड डिपेंडिंग किस पे, जो साइक्लोन सेपरेटर है साइज सेपरेशन के लिए यूज करता है तो पाउडर सेपरेट होता है ना इसमें, तो किस पे डिपेंड करेगा ये सेपरेशन, पार्टिकल साइज पे, पार्टिकल का साइज और डेंसिटी दोनों पे, डेंसिटी पे या शेप पे, तो पार्टिकल साइज एंड डेंसिटी दोनों पे डिपेंड करेगा, ध्यान रखना है, ऑप्शन टू हो जाएगा। Okay, next which of the following is true, कौन सी बात सही है बताओ, साइक्लोन सेपरेटर के बारे में है। Centrifugal force is use to separate, मैंने बताया ना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यूज तो बिल्कुल सही बात है, separate solid from fluid. Cyclone separator are use to separate the suspension of solid in gas, ये भी सही है। साइक्लोन सेपरेटर सेपरेशन डिपेंड करता है पार्टिकल साइज और डेंसिटी, अभी हमने देखा दोनों पे, तो ऑल हो जाएगा, है ना।
Next question, sieve number indicate the number of meshes. Sieve number है कि क्या इंडिकेट करता है, number of meshes include in the length of dash centimetre in each transverse direction parallel to the wires. 2.54 होता है ये, okay, 2.54 centimetre in each transverse direction parallel to the wires. Okay, option A हो जाएगा। नेक्स्ट है, in a cyclone separator what is the primary principle use to separate particles of different size. तो साइक्लोन सेपरेटर में मैंने आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बताया है ना, तो ऑप्शन 4 हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, powder of which all particle pass through sieve number 120। तो वही coarse, moderately coarse, moderately coarse, हाँ कोर्स के बाद जो है मॉडरेटली कोर्स, मॉडरेटली फाइन, उसके बाद जो है फाइन और उसके बाद वेरी फाइन, है ना। और कोर्स का लिख लो, कोर्स का 10 लिख लो, आया दिमाग में, है ना। अच्छा, तो 120 वाला दिया ना आपको, तो ये तो वेरी फाइन हो गया, बिल्कुल सिंपल है ना, ऑप्शन डी। तो मेरे हिसाब से आपको ये बहुत ही अच्छे से क्लियर हो चुका है, तो अभी आप गलत नहीं करोगे। अगर क्वेश्चन फंसा आपका, क्वेश्चन आया तो आप मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक करके आओगे, है ना। तो आ, ये हो गया आपका वेरी फाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which powder particle can pass through आ, कह रहा है सीव नंबर 22, 22, मतलब सेकंड वाले 10 22। तो कोर्स के बाद मॉडरेटली, कोर्स के लिए 10 है, मॉडरेटली कोर्स के लिए 22, coarse moderately coarse moderately fine, उसके बाद जो है फाइन, फाइन वाला नहीं दे रखा, 85 लिख लो, वेरी फाइन 120। ओके, तो आपका नॉमिनल मैश अपर्चर साइज भी लिखो, 120 के लिए 125 माइक्रोन्स था, 85 के लिए 180 माइक्रोन्स था, और देखिए एक के लिए एम एम में था 1.7 एम एम फर्स्ट वाले के लिए, बाकी सबके लिए माइक्रोन में थे, है ना। उसके बाद था आपका जो है 710 माइक्रोन था, इसमें 355 माइक्रोन था। 44 वाले के लिए 355 था, 22 वाले के लिए 710 था, है ना। तो ये अभी आपसे तो नॉमिनल मैश अपर्चर तो नहीं पूछा मैंने, आपको बता दिया वैसे रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से। 22 आपका सेकंड वाला होता है, मॉडरेटली कोर्स की बात हो रही है, ऑप्शन जो है डी हो जाएगा। इसके लिए जो है आपका सीव नंबर 22 है, और अगर नॉमिनल मैश अपर्चर साइज पूछते तो आप कहते 710 माइक्रोन होता है। ओके, बिल्कुल सही है। Next, all particle of coarse powder must pass. Coarse का पूछा, कोर्स सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन ए, और इसके लिए एम एम में था, नॉमिनल मैश अपर्चर साइज 1.7 एम एम था, बाकी सबके लिए माइक्रोन में था, इसके लिए एम एम में था, 1.7 एम एम था, है ना, याद रहेगा, ऑप्शन ए राइट हो गया। Next, cyclone separator is used for size separation. किसके लिए? साइज को सेपरेट करने के लिए साइक्लोन सेपरेटर यूज किया। जैसे साइक्लोन सेपरेटर में मिक्सचर को पास करते हैं, देखिए साइक्लोन सेपरेटर जो होता है ना, इसमें जो मिक्सचर को पास करते हैं, कैसे पास करते हैं, टेंजेंशियल सेंट्रल इनलेट बॉटम नहीं होता, इसमें टेंजेंशियली पास किया जाता है। जो मिक्सचर होता है तो इसमें जो सिलेंडर होता है उसमें टेंजेंशियल इनलेट होता है सिलेंडर में, ऑप्शन ए हो जाएगा, टेंजेंशियली पास करेंगे, है ना। तो ये भी वही क्वेश्चन है, working of cyclone separator, suspension of solid in gas is introduced through tangentially, Tangential opening at the cylinder. तो मेरे हिसाब से साइज रिडक्शन और साइज सेपरेशन के जो है आपको जो है सारा क्लियर हो चुका है। और जो एक बारी जो है आप जो एक बारी वो मिल्स रिवाइज करेंगे। देखिए कटर मिल में प्रिंसिपल क्या बताया मैंने, कटिंग। देखिए प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है। कटर मिल में कटिंग है ना, डिसइंटीग्रेटर और जो आपका हैमर मिल, इन दोनों में क्या था, हैमर मिल में इंपैक्ट, डिसइंटीग्रेटर में भी इंपैक्ट। रोलर मिल में क्या था, कंप्रेशन था, है ना। बॉल मिल और फ्लूइड एनर्जी मिल में क्या था, इंपैक्ट एंड एट्रिशन था। एज रनर मिल जो थी उसमें क्या था, कंप्रेशन था और क्या था, शेयरिंग था, है ना। अब प्रोडक्ट साइज मैंने आपको बताया C D E, cutter mill, disintegrator और एज रनर मिल, इन तीनों का 20 से 80 मैश बताया, 20 से 80 मैश। एक मिल में जो माइक्रोन में था fluid energy mill, 1 to 30 micron किसमें, फ्लूइड एनर्जी मिल में था। फिर आपकी दो मिल मैंने आपको जो है आर आर बी से याद कराई, कौन कौन सी, रोलर मिल थी और बॉल मिल थी। इनमें क्या था, 20 से 200 मैश का प्रोडक्ट साइज था। एक मिल थी जिसमें अलग था, 4 से 325 मैश का जो प्रोडक्ट साइज था वो हमारी कौन सी थी, वो एक ही मिल थी, कौन सी, हैमर मिल थी। इन सब का आपको प्रोडक्ट साइज क्लियर हो चुका है ना। बाकी कौन सी किसके लिए यूज़ करेंगे, किसके लिए यूज़ नहीं करेंगे, आप थोड़ा सा देख लेना। बाकी मैंने एक दो में बताया, जैसे कि बॉल मिल है ब्रिटल के लिए यूज़ करोगे, फ्लूइड एनर्जी मिल है आपकी जो है फ्राइबल के लिए, मॉडरेटली हार्ड और फ्राइबल के लिए यूज़ करेंगे, और फ्राइबल के लिए कौन सी यूज़ नहीं करेंगे, कटर मिल जो है फ्राइबल के लिए यूज़ नहीं करेंगे, है ना। कटर मिल को फाइब्रस के लिए यूज़ करा था, है ना। तो सारा हमने क्वेश्चन में कवर कर लिया। और बाकी जो है पाउडर की ग्रेड इंपॉर्टेंट है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन, तो बहुत अच्छे से करना है। कोर्स, फिर आपका moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन, है ना। ये ग्रेड है, तो इसके लिए सीव नंबर 10, इसके लिए 22, इसके लिए 44, इसके लिए 85 और इसके लिए 120। All particle pass through sieve number this this this, है ना। अब नॉमिनल मैश अपर्चर साइज आपसे पूछे तो एक में तो एम एम में था, बाकी सब में माइक्रोन में था। 120 के लिए 125 याद रखना है, 85 के लिए 180 याद रखना है, है ना। और जो है आपका, अ, 44 और ये दो बच गए, तो इसमें आपका 710 माइक्रोन था, इसमें आपका जो है 355 जो है माइक्रोन था, है ना। तो ये आपका जो है सारा जो आप लोगों को याद रखना है, ओके। तो देखिए इस वीडियो में इतना ही, ओके।